लोग सभाचुनाओ 2024 के कुछ चंद दिन ही बचे हैं ओटिंग के आज हम बात करेंगे समजवादी पार्टी की अंतिम सूची के बारे में समझवादी पाटी की अन्तिम सूची फाइनल कर ली गई है पतियासीयों के नाम फाइनल हो गए है बس सूची का अधिकारिक एलान होना बाकि है जिसमें कैशर गंज लोग सवासीट से समझवादी पाटी के पतियासी होंगे बैदनात दूबे वही बलिया लोक सभासिट से समाजवादी पार्टी के पत्यासी होंगे सनातन पांडे वही मचली सहर लोक सभासिट से समाजवादी पार्टी की पत्यासी होंगी रागनी सोनकर वरतमान में मचली सहर विजान सभा से रागनी सोनकर विधायक है वही फुलपूर लोकसभासिड से चर्चा हैं कि समाधवादी पार्टी एक बार फिर पलवी पटेल को माउकाद दे सकती है क्योंकि पलवी पटेल ने पीडिये में एक गर्वंदर मनाय था असादिन वाईसी के साथ मिलकर असादिन वाईसी वापिस चल गए हैं चर्चा हैं कि पलवी पटेल राश्टी अदश अकलेस यादो जी से मुलाकात कर सकती हैं राश्टी अदश जी समय मांगा है मिलने के लिए पलवी पटेल 2024 लोकसभा चुनाव में फूल पुर लोकसभासिड से इंडिया एलाइस की पत्यासी हो सकती हैं वही कनोज लोकसभासिड से समाजवादी पाटी के राश्टी अदश अकलेस यादो जी चुनाव लड़ेंगे चर्चाएं थी कि राश्टी अदश अकलेस यादो जी चुनाव नहीं लड़ेंगे लेकिन राश्टी अदश अकलेस यादो जी ने फैसला बजल दिया है हायक है चर्चाएं थी कि समाजवादी पाइटी यहां से बहुबली धरंजे सिंग की पतनी सिरीकला सिंग को टिकट दे सकती है लेकिन समाजवादी पाइटी ने फैसला बदल दिया है समाजवादी पाइटी जौनपूर लोकसभासिट से लकी यादों को दो हजार चौविस लोकसभाचुनाओं में पत्यासी बनाने जा रही है वही खुसी नगर लोकसभासिट से समाजवादी पाइटी के पत्यासी होंगे इंडिया एलाइंस के पत्यासी होंगे केसव देव मौरिया चर्चाएं कि समाजवादी पाइटी इन्हें खुसी नगर लोकसभासिट से द इंडर्जित सरोज समाजवादी पाटी के बिधायके